Raipur के लालपुर और कमल विहार के लोगों ने चक्का जाम कर दिया। अवैध देवरा डेरी बस्ती को हटाने की मांग कर रहे हैं ये लोग। डेरा के लोगों पर आए दिन मारपीट और लूटपाट के आरोप लगते रहते हैं। बीती रात भी स्थानीय लोगों से मारपीट हुई। दो घायल युवक ICU में एडमिट हैं। लालपुर और कमल विहार में लगातार अपराध से क्राइम बढ़ने से लोग परेशान हो रहे हैं। कमल विहार सेक्टर पांच जाने वाली कैनल रोड में चक्का जाम कर दिया है। Raipur के लालपुर और कमल विहार के लोगों ने चक्का जाम किया, सड़क जाम कर दी। अवैध देवरा डेरा बस्ती को हटाने की मांग कर रहे हैं लोग। डेरा के लोगों लोगों पर डेरा के लोगों पर आए दिन मारपीट लूटपाट का आरोप लगता रहता है। बीती रात भी स्थानीय लोगों से मारपीट हुई थी। दो घायल युवक ICU में एडमिट हैं। अधिक जानकारी के लिए सीधे Raipur का रुख कर लेते हैं। सहयोगी सुरभि वर्मा हमारे साथ जुड़ गई हैं। सुरभि, निश्चित तौर पर अगर क्राइम का ग्राफ बढ़ता है, चक्का जाम यहां पर परेशान लोगों ने कर दिया है, मजबूरी में चक्का जाम करना पड़ रहा है क्योंकि सुनवाई उनकी होती नहीं है वहां पर।
जी बिल्कुल सुमित, आप मेरे पीछे देख पाएंगे किस तरह पुलिस प्रशासन भी हमला हो गई है, यहाँ पर आ चुकी है। चक्का जाम की स्थिति बढ़ गई थी, जिसके बाद अब पुलिस प्रशासन दीवार बस्ती को जो है यहाँ पर उजाड़ने के लिए यहाँ पे आ गई। यहाँ पे के जो लोग जो हैं वहाँ पे पुलिस से मांग कर रहे हैं कि हमें एक अच्छा घर दे दिया जाए। जैसे कि लोगों ने बताया था, हमारी बातें हुई थी लोगों से, तो उनका कहना है कि यहाँ पे ऐसी घटनाएं होती रहती, ये घटना आम है, लेकिन बीती रात जो घटना हुई वो ज़्यादा ही थी। यहाँ पे एक युवक जो है ICU में भर्ती है और दो की हालत जो है गंभीर बताई जा रही है। यहाँ पर लोगों का कहना है कि ऐसे यहाँ पे शराब भट्टी है जहाँ पे लोग शराब पीते हैं और असामाजिक तत्व जो है यहाँ पे घटनाओं को अंजाम देते हैं, रोजाना मारपीट करते हैं।
बिल्कुल सुरभि, बिल्कुल सुरभि, चाहूंगा पुलिस से बात करने की कोशिश करें, जो भी अधिकारी वहां पर मौजूद हैं बातचीत करने की कोशिश करें कि क्या कुछ बातचीत उनसे वहां पर लोगों की हो रही है।
जी जी
सुरभि
जी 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 सर, यहाँ एक, एक मिनट प्लीज। अभी अभी यहाँ पे सुनवाई का कार्य चल रहा है सुमित, जिसकी वजह से लोग बात नहीं कर पा रहे हैं। यहाँ पे स्थिति जो थोड़ी सी बिगड़ी हुई है। यहाँ पे लोग पेट्रोल लेकर के पहुंचे हुए हैं, एक दूसरे को मारने की धमकी जो है यहाँ पे दी जा रही है। पुलिस प्रशासन जो है अभी काम कर रही है, और लोगों को समझाने के प्रयास कर रही है कि यहाँ से जो है इनको ले जाया जाए और एक व्यवस्थित जगह पे है जो इनको रुकने का जो है इनका ठहराव जो है किया जाए।
हम्म ठीक है, अपने अपने अलग अलग तर्क हैं सुरभि, इसको लेकर लोग कह रहे हैं कि वहां पर क्राइम का ग्राफ बढ़ रहा है, लेकिन जो लोग वहां से हटाए जाएंगे, क्या शासन प्रशासन ने उनके लिए कुछ वैकल्पिक व्यवस्था की है रहने के लिए?
आ, जैसा कि यहाँ पे एक अधिकारी से हमारी बात हुई तो उन्होंने कहा कि हम यहाँ इन लोगों को यहाँ से हटा करके एक सुरक्षित जगह पे जो है हम इनको स्थापित करेंगे।
हम्म
हमारे साथ पुलिस कर्मी जो है मौजूद। सर यहाँ पे बताएंगे, यहाँ पे लगातार अतिक्रमण जो हो रहा है यहाँ पे हटा रहे लोग, और सर बताएंगे, आप लोग नहीं बताएंगे अभी कहाँ जाएंगे यहाँ के लोग?
सर बताएंगे ना, सब प्रभारी है हमने सब। अरे हमारे प्रभारी और उसके लिए व्यवस्था।
भैया यहीं के रहने वाले हैं क्या?
नहीं।
नहीं है यहाँ के रहने वाले।
नहीं।
पुलिस की टीम जो है लगातार बस्ती के अंदर जा रही है। सुमित, जैसे कि मैं आपको दिखा देती हूँ यहाँ पे कि अंदर जा रहे हैं और सामान खाली करने के जो है यहाँ पे निर्देश दिए जा रहे हैं। सर, क्या होने वाला है, कहाँ जाएंगे यहाँ के लोग?
चलिए ठीक है, ठीक है, चलिए लोगों को यहाँ से
निगम के द्वारा व्यवस्था की गई है इनका बोरिया कला में, वहाँ पर इनको अभी शिफ्ट किया जा रहा है। शिफ्टिंग के शिफ्टिंग के पश्चात जो भी आगे कार्रवाई होगी उसको करेंगे।
जी जी जी, लगातार यहाँ पे जो है शिकायतें बढ़ रही है असामाजिक तत्वों की लेकर के, क्या इस पे क्या है?
चूँकि ये थोड़ा सुनसान क्षेत्र है तो लोगों का शराबखोरी का शिकायत यहाँ पर मिलता रहता है। कल शराबखोरी को लेकर ही वहाँ पर विवाद हुआ था, जिस पर से गांव वालों द्वारा रोष कर इसमें गुस्सा आक्रोश के कारण आज चक्का जाम किया गया है। तो प्रशासन द्वारा निर्णय लिया गया है कि यहाँ से जो बस्ती है इसको हटाया जा रहा है।
जी, हमारे साथ सीएसपी राजेश देवांगन जी थे इस वक्त सुमित, जिन्होंने बताया कि यहाँ पे लोगों को यहाँ से शिफ्ट किया जाएगा और अच्छी जगह पे है जो उन्हें रहने का जो है जगह।
हम्म चलिए ठीक है, लोगों को यहाँ से हटाया जा रहा है और एक उचित व्यवस्था, समुचित व्यवस्था उनके रहने की यहाँ पर की जा रही है। शासन प्रशासन के कहना है पुलिस बल वहां पर मौजूद है। बहुत शुक्रिया सुरभि, तस्वीरें हम तक पहुंचाने के लिए, बातचीत के लिए आपका बहुत धन्यवाद। आगे बढ़ते हैं अब मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव अब से थोड़ी देर बाद अमरवाड़ा पहुंचने वाले हैं। सीएम विधानसभा उपचुनाव में जीत के लिए जनता का आभार व्यक्त करेंगे। मुख्यमंत्री सकरवाड़ा में आभार रैली में शिरकत भी करेंगे और उपचुनाव में बीजेपी को मिली जीत का आभार व्यक्त करेंगे, जनता से शुक्रिया अदा करेंगे। बीजेपी के कमलेश शाह ने अमरवाड़ा में जीत दर्ज की है। सकरवाड़ा में आभार रैली को संबोधित करेंगे सीएम डॉक्टर मोहन यादव। चुनाव काफी दिलचस्प रहा, कांटे की टक्कर रही। पहले कांग्रेस आगे चलती रही, लेकिन फिर बाजी मारी बीजेपी ने। कमलेश शाह ने दोपहर डेढ़ बजे करीब उद्योगपतियों से भी संवाद है मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव का, और दोपहर दो बजकर बीस मिनट पर कृषि मंडी में एक जनसभा को संबोधित भी करने वाले हैं। अधिक जानकारी के लिए हम बातचीत करेंगे, हमारे सहयोगी मुकेश तिवारी हमारे साथ जुड़ गए हैं लाइव इसी खबर पर अधिक चर्चा करने के लिए। मुकेश, क्या कुछ कार्यक्रम रहने वाला है? जाहिर सी बात है जो अच्छी जीत दर्ज हुई है, कांटे की टक्कर हालांकि चुनाव में थी, उसको लेकर आभार व्यक्त किया जाएगा। और क्या कुछ कार्यक्रम सीएम के रहने वाले हैं वहां पर?
देखिए सुमित जी, मैं बताना चाहूंगा कि सीएम को आप यहाँ पहुंचने वाले हैं, यहाँ पे जनसभा को संबोधित करेंगे, एक रैली भी निकाली जाएगी, जन जन आभार रैली, जो जनता ने यहाँ पर जो भाजपा के प्रत्याशी को जिताया उस रैली निकाली जाएगी। और कहीं ना कहीं सीएम लगातार यहाँ दौरे करते रहे। उन्होंने एक बात जरूर कही थी कि आप यहाँ से भाजपा को जिताइए, विकास को चार चांद लगेंगे। आज संभावना जताई जा रही है कि करोड़ों की सौगात यहाँ पर अमरवाड़ा को मिल सकती है विकास कार्यों को लेकर। कुछ ही समय बाद सीएम यहाँ पहुंचने वाले हैं। कृषि मंडी प्रांगण में उनकी एक विशाल सभा को संबोधित करेंगे। उनके साथ संभवतः वीडी शर्मा प्रदेश अध्यक्ष और संभवतः उनके पीएचई मंत्री रहने वाली हैं।
ठीक है मुकेश, बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद आपका जानकारी के लिए, तमाम बातचीत के लिए बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ते हैं, खबर छतरपुर से है, जहां के ललगुमा गांव में जमीन पर कब्जे को लेकर दबंगों ने महिला पर जेसीबी चढ़ाने की कोशिश की है। इस मामले में परिवार की तरफ से जबरन कब्जा किए जाने की शिकायत पीड़ित परिवार ने एसपी से की। पीड़ित रघुवर पाल ने एसपी को शिकायती आवेदन देते हुए आरोप लगाया है कि उनकी खेती की जमीन है जो राजस्व रिकॉर्ड में उनके नाम पर दर्ज है, लेकिन इस जमीन पर दबंग गोकरण दुबे ने कब्जा कर दिया। कब्जे के दौरान गोकरण दुबे ने घर की महिलाओं से गाली गलौज कर जेसीबी चढ़ाने की कोशिश की। छतरपुर से खबर, जहां एक जहां के ललगुआ गांव में जमीन पर कब्जे को लेकर दबंगों ने महिला पर जेसीबी चढ़ाने की कोशिश की। उनके हौसले इतने बुलंद हो गए कि महिला पर जेसीबी चढ़ाने की कोशिश की है। देखिए जेसीबी मशीन आपको नजर आ रही होगी वहां पर। जमीन पर कब्जा को लेकर दबंगों ने एक महिला पर जेसीबी चढ़ाने की कोशिश कर दी। इस मामले में परिवार की तरफ से जबरन कब्जा किए जाने की शिकायत पीड़ित परिवार ने एसपी से की है। पीड़ित रघुवर पाल ने एसपी को शिकायती आवेदन दिया। आरोप लगाया है उनने कि उनकी खेती की जमीन है जो राजस्व रिकॉर्ड में उनके नाम पर है, लेकिन इस जमीन पर दबंग गोकरण दुबे, दबंग का नाम है गोकरण दुबे, जो कब्जा कर लिया है उसने। और जब वहां पर लोग पहुंचते हैं, महिलाएं पहुंचती हैं, तो जेसीबी से कुचलने की, जेसीबी चढ़ाने की महिलाओं पर कोशिश की है। तस्वीरें आपके सामने। अधिक जानकारी के लिए हम बातचीत करेंगे, हमारे सहयोगी सुबोध त्रिपाठी जुड़ गए हैं फोन लाइन पर। सुबोध, आप निश्चित तौर पर जो दबंग है उनके हौसले बुलंद होते जा रहे हैं और दबंग को कानून का खौफ बिल्कुल ही नहीं है, कानून का डर बिल्कुल भी नहीं है। तस्वीरों में साफ हम देख सकते हैं कि किस तरीके से महिला को कुचलने की, महिला पर जेसीबी चढ़ाने की कोशिश वो कर रहा है।
जी सुमित, मैं आपको बता दूं, ये राजनगर क्षेत्र का मामला है, ललगुआ गांव का है। ये पूरी घटना जो है वो कहीं ना कहीं एक दबंगई की घटना है और जहां जमीन पर कब्जा करने के लिए ये इस तरीके का घटनाक्रम हुआ है। और जहां पर महिलाएं काफी सारी खड़ी थी, उन्होंने कहा है कि हमारी जम, जबरन जमीन ना जोती जाए, और जिसको लेकर ये वो वो लोग पहुंचे थे और जो दबंग पहुंचे थे उनने जेसीबी चढ़ाने का भी प्रयास किया है। तो कहीं ना कहीं ये बड़ी घटना भी हो सकती थी। फिर ये एसपी के पास ज्ञापन देने के लिए आए थे और वो उस वीडियो में भी साफ स्पष्ट दिख रहा है कि किस तरह से जेसीबी चालक जो है वो महिलाओं पर जेसीबी चढ़ा रहा है। कहीं ना कहीं ये ये संसदीय क्षेत्र बीडी शर्मा का भी है, उनका भी दायित्व बनता है कि इस तरीके की जमीनों पर जो दबंग कब्जा कर रहे हैं वो इस तरीके की घटनाएं ना हो वहां पर।
बिल्कुल बिल्कुल, आपसे ये भी जानना चाहूंगा मैं कि जो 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 वो है दबंग है, भूमाफिया है गोकरण दुबे जिसका नाम, उसके बारे में बताइए, क्या इसको कुछ राजनीतिक संरक्षण प्राप्त है? क्योंकि जिस तरीके से दबंग ये दिखा रहा है, कानून का डर इसमें बिल्कुल भी नहीं है।
जी बिल्कुल, जो दबंगई दिखा रहा है वो कहीं ना कहीं राजनीतिक संरक्षण में बिल्कुल है, भाजपा के लोगों का संरक्षण है। और इसमें पुलिस ने भी अब जो महिलाओं को ऊपर ये जेसीबी चढ़ा रहे थे उनकी तरफ से आवेदन लिया है, साथ ही दूसरी पार्टी की तरफ से भी आवेदन ले लिया है। और जैसे ही अपने हमने जानकारी भी जुटाई है तो वहां पर पुलिस ने जो है क्रॉस केस बना दिया है, दोनों पर केस बना दिया गया है।
हम्म
और जबकि इन महिलाओं के साथ घटना हुई है तो एक पक्षीय कार्रवाई करनी चाहिए थी, लेकिन उन्होंने दोनों तरफ से मामला दर्ज कर दिया है।
ठीक है सुबोध, बहुत धन्यवाद, बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए, बहुत शुक्रिया। अब जहां पर नारायणपुर से खबर है, जहां के आमदई माइंस में रोजगार को लेकर स्थानीय आदिवासी युवाओं ने प्रदर्शन किया, जिसके चलते आमदई प्रभावित पंचायतों के करीब 250 युवाओं ने अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन करते हुए चेक पोस्ट पर आंदोलन पर बैठ गए हैं, जहां बेरोजगार युवाओं ने माइंस की सभी गाड़ियों में रोक लगाकर अपना विरोध प्रदर्शन शुरू कर रोजगार की मांग की और कहा कि जब तक मांगें पूरी नहीं होती तब तक आंदोलन जारी रहेगा उनका। ये देखिए ट्रक लंबी लंबी कतारें ट्रकों की लगी हुई हैं, पहिए थम गए हैं, ट्रकों वाहनों के पहिए थम गए हैं। रोजगार के लिए युवा धरने पर बैठा हुआ है। यहां पर नारायणपुर के आमदई माइंस में काम ठप पड़ा हुआ है। उधर सन्ना जशपुर मुख्य मार्ग पर दिन में सड़क पर नजर आया है हाथी। सोगड़ा गांव के पास एक हाथी सड़क पर करता हुआ नजर आया, जिसकी सूचना मिलते ही वन विभाग की टीम मौके पर पहुंची, जहां वन अमले ने ग्रामीणों को जंगल जाने से मना कर दिया है। जंगल जाने से मना कर दिया है, अलर्ट जारी किया है कि जंगल ना जाइए, हाथी घूम रहे हैं क्योंकि। अब बात करेंगे ग्वालियर रेलवे स्टेशन की, जहां पर हादसा हो गया। यात्री के सिर पर छत का हिस्सा गिर गया है। हादसे में यात्री गंभीर रूप से जख्मी हुआ है, जिसे ट्रामा सेंटर में एडमिट किया गया। रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म एक पर मशीन से टिकट निकालते समय यह हादसा हुआ। यात्री मशीन से टिकट निकाल रहा था, तभी उसके सिर पर छत का एक हिस्सा, प्लास्टर हम कहते हैं इसको, वो गिर गया और उसके सिर में लगा है। ये देखिए, ये प्लास्टर गिरा है, सिर में लगा और उसको गंभीर चोट आई है। ट्रामा सेंटर में उसे इलाज के लिए ले जाया गया। फिर मुहर्रम आने वाला है और मध्य प्रदेश में मुहर्रम को लेकर पीएचक्यू ने एक एडवाइजरी जारी की है। प्रदेश भर के पुलिस अधिकारियों को एडवाइजरी जारी हुई है। इसको लेकर सुरक्षा व्यवस्था को लेकर अलर्ट रहने के निर्देश दिए गए हैं। संवेदनशील और अति संवेदनशील स्थानों पर पैनी नजर रखने के निर्देश भी दिए गए।
वहीं ग्वालियर रेलवे स्टेशन पर यात्रियों के बीच विवाद हो गया। सामान गायब होने को लेकर यात्रियों में झगड़ा हो गया। एक यात्री ने प्लेटफॉर्म पर सोए दो यात्रियों को चप्पल से पीटा है। यात्रियों ने घटना का वीडियो भी बनाकर वायरल कर दिया है। ग्वालियर रेलवे स्टेशन का यह मामला है। यात्रियों के बीच विवाद हो गया, सामान गायब होने को लेकर। सामान गायब हो गया था, इसको लेकर विवाद हो गया है और एक यात्री ने प्लेटफॉर्म पर सो रहे दो यात्रियों को चप्पल से पीटा, जिसका वीडियो भी अब सोशल मीडिया पर वायरल है। यात्रियों ने घटना का वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल किया। अब बात करेंगे chhattisgarh में पटवारियों की हड़ताल की। जारी है हड़ताल। आज हड़ताल का नौवां दिन है। हड़ताल के बाद आरआई संभाल रहे हैं काम। राजस्व निरीक्षक ने भी हड़ताल की चेतावनी दे दी है। यहां पर राजस्व विभाग के काम पर गहरा असर पड़ रहा है। हड़ताल का नौवां दिन, पटवारियों की हड़ताल का नौवां दिन है chhattisgarh में। राजस्व पटवारी संघ chhattisgarh के बैनर तले तमाम पटवारी कलमबंद हड़ताल पर हैं और अब पटवारियों के बाद हड़ताल पर जाने की तैयारी में आरआई भी हैं। उनका भी कहना है हम भी हड़ताल पर जाएंगे। प्रदेश स्तरीय अनिश्चितकालीन ये आंदोलन पटवारियों का अपनी मांगों को लेकर। उधर महासमुंद में टोल टैक्स फ्री करने की मांग है। ड्राइवर्स को मिल रहा है कांग्रेस का समर्थन। इसको लेकर सरायपाली विधायक ने अपना समर्थन दिया है टोल टैक्स फ्री करने की मांग को लेकर। मांगें पूरी नहीं होने पर आंदोलन की चेतावनी भी दी है। 18 जुलाई को चक्का जाम करेंगे आंदोलनकारी। कुमारी से कश्मीर तक मशहूर स्वीट कॉर्न भुट्टे की कहानी मध्य प्रदेश के कटनी जिले से जुड़ी हुई है। जिले के तेवरी और उससे लगे एक दर्जन गांव में किसानों ने परंपरागत खेती से हटकर स्वीट कॉर्न और देसी भुट्टे की फसल पर जोर दिया, जिससे पिछले कई सालों से किसान अच्छा मुनाफा भी कमा रहे हैं। बता दें कि तेवरी का स्वीट कॉर्न और भुट्टा प्रदेश भर के शहरों के साथ ही महाराष्ट्र और यूपी में भी सप्लाई होता है। वहीं तेवरी के आधा दर्जन युवाओं ने कैफे खोल लिए हैं, जिसमें स्वीट कॉर्न, मैगी पकौड़े, डोसा, स्वीट कॉर्न भेल सहित कई तरह के व्यंजन तैयार होते हैं, जिनको खाने के लिए कटनी के अलावा जबलपुर से तक लोग यहां पर पहुंचते हैं।
मध्य प्रदेश के हृदय स्थल पे बसा कटनी जिले का सलीमाबाद का त्यूरी, जो कि भुट्टे के नाम पे काफ़ी प्रसिद्ध है। अब सीधी तस्वीर आप देख सकते हैं कि इस समय हम त्यूरी के खेतों पे हैं, जहां पर भुट्टे की पैदावार की जाती है। ये जो पैदावार है ये यहाँ के लगभग हर एक घर का किसान जो है वह अपने खेतों पर भुट्टों की पैदावार कर रहा है और पूरा जो त्यूरी क्षेत्र है वह भुट्टों के नाम से अब प्रसिद्ध हो गया है। आखिर ये भुट्टा की जो पैदावार थी ये कैसे होने वाली है, कैसे होती है, ये सभी चीज़ों को जानने के लिए हमारे साथ किसान हैं। दीपक जी, कब से आप ये भुट्टे की खेती कर रहे हैं?
ये तो हमारा ये जितनी उम्र हो गई तो अभी से हम खेती भुट्टे की कर रहे हैं।
दूसरा ये जानना चाहूँगा, इससे क्या फ़ायदा मिलता है, कितना कैसा क्या प्रॉफिट होता है आप लोग को?
अब ये प्रॉफिट बस मौसमी चीज़ है ये, जैसे पानी गिरा तो किसान को अच्छा भाव मिल जाता है। मार्केट में जैसे आया वो हिसाब से कम ज़्यादा के हिसाब से पैदावार मतलब रेट मिल गया, चार सौ का मिल गया तो बहुत अच्छा मिल गया, पाँच सौ का बिक गया तो वो भी अच्छा बिक गया बोरा।
बोरा
और वो ऐसा मौका आ जाता है, जैसे धूप निकल गई तो दो सौ, डेढ़ सौ रुपये बोरा, सौ रुपये बोरा निकल जाता है।
एक बोरे में कितने रहते होंगे?
एक बोरे में सौ भुट्टा।
तो इस तरह से कटनी के त्यूरी का जो भुट्टा है वह कन्याकुमारी से लेकर कश्मीर तक जो है वह प्रसिद्ध है। यश खरे, Vistaar News, कटनी।
इस वक्त की बड़ी खबर, एमपी में कांग्रेस के सीनियर नेताओं को फोन टैपिंग की आशंका है। जी हां, जीतू पटवारी समेत कांग्रेस के कई नेताओं का फोन टैपिंग का आरोप है। कांग्रेस कह रही है कि उनके फोन की रिकॉर्डिंग हो रही है, फोन टैप किए जा रहे हैं। सरकार कर रही है फोन टैपिंग, कांग्रेस का कहना फोन टैपिंग के मामले में डीजीपी से शिकायत करेगी कांग्रेस पार्टी। बड़ी खबर इस वक्त की, एमपी से जुड़ी हुई, मध्य प्रदेश की सियासत से जुड़ी हुई कांग्रेस के नेता कह रहे हैं कि उनका फोन टैप हो रहा है। अधिक जानकारी के लिए बातचीत करेंगे सहयोगी विवेक पांडे हमारे साथ भोपाल से जुड़ गए हैं इसी खबर पर लाइव। विवेक, पेगासस का, का काफी नाम चला देश में, हमने देखा काफी चर्चा हुई, फोन की रिकॉर्डिंग की, जासूसी की चर्चा हुई है, अब इसके एंट्री एमपी में भी हो चुकी है।
बिल्कुल सही बात है सुमित, मध्य प्रदेश में पेगासस की एंट्री हुई है। कांग्रेस के तमाम सारे नेताओं को आशंका है कि उनके फोन टैप किए जा रहे हैं और ये आरोप ये आरोप कांग्रेस की तरफ से जीतू पटवारी ने लगाए हैं और जीतू पटवारी का ये कहना है कि उनके फोन टैप हो रहे हैं, उनके ही नहीं बल्कि कांग्रेस के कई सीनियर नेताओं के फोन टैप किए जा रहे हैं। जीतू पटवारी इसी आशंका को लेकर डीजीपी से मुलाकात करेंगे और उनका आरोप है कि सरकार फोन टैप करा रही है। तो मध्य प्रदेश में ये फोन टैपिंग का लंबे समय के बाद मामला सामने आया है और कांग्रेस का ये आरोप सरकार पर है और यही वजह है कि डीजीपी से शिकायत करने के लिए जीतू पटवारी जाएंगे।
हम्म विवेक, काफी गंभीर विषय है, फोन टैप करना, जासूसी करना काफी गंभीर विषय है।
जीतू पटवारी के साथ कई और
क्या जीतू पटवारी कुछ साक्ष्य पेश करेंगे पुलिस के सामने?
बिल्कुल सही बात है, जीतू पटवारी के पास वो कुछ साक्ष्य हैं जिसको लेकर वो डीजीपी से शिकायत करेंगे। साढ़े बारह बजे का समय तय किया है, पुलिस मुख्यालय में जाके डीजीपी सुधीर सक्सेना के सामने वो सारे साक्ष्य रखेंगे, जिससे उनको आशंका है कि आखिर उनका फोन सरकार टैप करा रही है। और इसी मामले को लेकर कांग्रेस के कई और विधायकों ने भी आशंका जताई है कि उनके फोन टैप किए जा रहे हैं। और सबसे बड़ी बात है कि पेगासस का इस्तेमाल किया जा रहा है। कांग्रेस ने अपनी शिकायत में ये बात कही है कि पेगासस का इस्तेमाल किया जा रहा है।
हम्म
साल दो हज़ार तेईस की बात होगी सुमित, आपको याद हो कि देश भर में पेगासस को लेकर काफी ज्यादा हंगामा मचा था और कांग्रेस ने तो यहां तक सरकार पे जासूसी के आरोप लगाए।
बिल्कुल, कांग्रेस की बातों में जीतू पटवारी की, पटवारी की बातों में कितनी सच्चाई है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा।
ठीक वैसे ही आरोप अब
फिलहाल बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद आपको विवेक जुड़ने के लिए तमाम बातचीत। Chhattisgarh विजन डॉक्यूमेंट 2047 की, जिसको लेकर आज कार्यक्रम का आयोजन होने जा रहा है। राजनीति आयोग की तरफ से एक डॉक्यूमेंट तैयार किया गया है।
Chhattisgarh vision document 2047 document को लेकर आयोजित किया जा रहा है संवाद कार्यक्रम। न्यू सर्किट हाउस में युवा, महिला, किसान, प्रबुद्ध जन से संवाद होगा। मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हो रहे हैं chhattisgarh के मुखिया सीएम विष्णुदेव साय, वित्त मंत्री ओपी चौधरी कार्यक्रम की अध्यक्षता करेंगे। तो chhattisgarh विजन डॉक्यूमेंट 2047 पर संवाद कार्यक्रम राजनीति आयोग की तरफ से डॉक्यूमेंट तैयार किया गया है। तमाम महत्वपूर्ण विषयों पर बातचीत होगी, संवाद होगा। युवा होंगे, किसान होंगे, प्रबुद्ध जन भी इस, इस कार्यक्रम में शामिल होने जा रहे हैं, महिलाएं भी शामिल होंगी। क्या कुछ खास रहेगा इसको लेकर वो हम जानेंगे। सीधे रुख करेंगे Raipur का हमारे सहयोगी खोमन साहू हमारे साथ जुड़ गए हैं इस खबर पर लाइव। खोमन, महत्वपूर्ण कार्यक्रम है chhattisgarh विजन डॉक्यूमेंट 2047, क्या कुछ खास होने वाला है आज?
देखिए, खास इसमें बहुत कुछ होने वाला है सुमित, क्योंकि 2047 में कैसा chhattisgarh होगा इसकी तैयारी कहीं ना कहीं आज की बैठक में होने वाली है। और यही कारण है कि वित्त मंत्री ओपी चौधरी के अलावा मुख्यमंत्री भी स्वयं शामिल होने वाला है। इसके अलावा अधिकारीगण रहने वाले हैं, प्रबुद्ध जन रहने वाले हैं, युवा रहने वाली है, महिला इस बैठक में शामिल होने वाले हैं। इसमें आने वाले 2047 में किस तरीके से chhattisgarh को डेवलप करना है, चाहे स्वास्थ्य के क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में या अन्य तरह के क्षेत्रों में, तो उस पर आज बातचीत की जाएगी। युवाओं से भी चर्चा किया जाएगा, युवा से भी सलाह लिया जाएगा कि युवा जो है 2047 के लिए कैसा chhattisgarh चाहते हैं, महिलाएं कैसा chhattisgarh चाहती है, जो अधिकारीगण है वो कैसा chhattisgarh चाहते हैं। तो कुल मिलाकर जो मोदी जी ने 2047 को लक्ष्य लेकर आगे बढ़ने का काम दिया है, सेम वही काम chhattisgarh में विष्णु सरकार कर रही है। यही कारण है कि आज उसमें चर्चा होने वाली है। चर्चा में आने वाले दिनों में chhattisgarh सरकार किस तरीके से 2047 तक विकसित chhattisgarh करेगी, विकासशील chhattisgarh बनाएगी, इस पर आज चर्चा।
बिल्कुल खोमन, एक हम कह सकते हैं बहुत अच्छी प्लानिंग है, बहुत अच्छी प्लानिंग है सरकार की कि हर वर्ग से चर्चा कर एक विजन डॉक्यूमेंट तैयार किया जा रहा है, चाहे वो किसान हो, युवा हो, महिला हो या फिर प्रबुद्ध जन है, सभी इस कार्यक्रम में शामिल होंगे, सभी से संवाद किया जाएगा, उनके राय, उनके मत को जानने की कोशिश यहां पर होने वाली है।
देखिए, निश्चित तौर पर सुमित, चाहे किसान वर्ग chhattisgarh में बात करूं, 70% किसान chhattisgarh में रहते हैं। ऐसे में किसान वर्ग को क्या-क्या जरूरतें हैं, किस तरीके से वो चाहते हैं, आने वाले दिनों में सरकार से क्या उम्मीदें हैं, इसलिए भी किसान, क्योंकि किसान chhattisgarh में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। सरकार बदलने से लेकर सरकार बनाने तक की भूमिका किसानों की रहती है। युवा युवाओं का बड़ा वर्ग है।
हम्म देखने वाली बात होगी क्या कुछ क्या क्या कुछ इस इस कार्यक्रम से निकलकर सामने आता है, क्योंकि बेहद महत्वपूर्ण कार्यक्रम।
इस बार आपने देखा था कि युवा किस तरीके से काम कर रहा था।
खोमन, बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद आपका तमाम।